Hello students, last time हमने टेबल 7.1 कैटेगराइज ऑफ प्लांट्स को डिस्कस किया था, जिसमें हमने प्लांट्स के ग्रुप बनाने थे। लास्ट कॉलम में देख सकते हैं कि प्लांट्स के ग्रुप बनाए गए हैं, हर्ब, ट्री, शर्ब। किस बेस पर? प्लांट की हाइट के बेस पर, कि जो प्लांट हमारे से शॉर्ट हैं वो हर्ब कहलाते हैं, जो प्लांट वेरी टॉल हैं ट्री कहलाते हैं, जो अबाउट माई हाइट अपनी हाइट के लगभग हैं तो वो शर्ब प्लांट कहलाते हैं। इनके स्टेम को ऑब्जर्व किया हमने कि जो हर्ब हैं उनका स्टेम ग्रीन टेंडर है, जो ट्रीज़ होते हैं उनका स्टेम थिक एंड हार्ड होता है, जो शर्ब प्लांट हैं उनका स्टेम हार्ड तो होता है लेकिन ज़्यादा थिक नहीं होता। इसके बाद ब्रांचेज को ऑब्जर्व किया था कि उनकी ब्रांचेज जो शर्ब हैं, हर्ब की तो ज़्यादा ब्रांचेज होती ही नहीं स्टूडेंट, लेकिन जो शर्ब हैं उनकी ब्रांचेज नीचे से निकलनी स्टार्ट हो जाती हैं और जो ट्रीज हैं उनकी branches higher up on the stem, stem में ऊपर जाकर काफ़ी ऊंचाई पे जाकर निकलती हैं। शर्ब में हम ज़्यादातर लीव्स ही निकलते दिखाई देते हैं, स्टेम में से ब्रांचेज ज़्यादा नहीं होती हैं। इस टेबल में आपको एक किसी प्लांट का नेम, आपके घर में या आसपास कोई प्लांट हो उसका नेम लिखना था, उसकी हाइट के बारे में, उसके स्टेम के बारे में, ब्रांचेज के बारे में और उसकी लास्ट कॉलम में कैटेगरीज आपको डिफाइन करनी है। इस चैप्टर में स्टूडेंट्स हम ज़्यादातर प्लांट्स के बारे में स्टडी करेंगे। जो भी एक्टिविटी होंगी वो प्लांट्स के बारे में ही होंगी, इसलिए आपको सजेशन दी गई है। क्या सजेशन दी गई है कि student can work in groups of four five so that a minimum number of plants are harmed damaged. कि हमें ग्रुप में ये एक्टिविटी करनी है। अब तो जैसे स्कूल ओपन नहीं है तो हमें अकेले ही एक्टिविटी करनी होगी, लेकिन हम कुछ ऐसा करें कि प्लांट्स को कम से कम हार्म हो यानी नुकसान हो, कम से कम प्लांट डैमेज हो। इसके लिए हम ऐसे प्लांट यूज कर सकते हैं जो हमारे फ़ायदे के नहीं हैं, जिनको वीड्स कहा जाता है। You may also use weeds with soft stems for the activities. के आसपास कोई प्लाट है उसमें इस तरह की वीड्स अपने आप ग्रो कर जाती हैं। वीड्स वो अनवांटेड प्लांट होते हैं जिनसे हमें कोई बेनिफिट नहीं मिलता है। Do you know what weeds are in crop fields, lawns और इन पॉट्स। कई बार गमलों में भी हम देखते हैं, हमने प्लांट तो किसी और का लगाया गया था लेकिन प्लांट के साथ साथ कुछ दूसरे प्लांट भी ग्रो कर जाते हैं।
ऑफन सम अनवांटेड प्लांट्स, इन्हीं को अनवांटेड प्लांट्स और वीड्स कहा जाता है। स्टार्ट ग्रोइंग, जो हमारे लगाए गए प्लांट के साथ साथ ग्रो करने लगते हैं। Have you seen farmers removing these weeds from their fields? तो फार्मर क्या करते हैं, अपने फील्ड में से उन वीड्स को रिमूव कर देते हैं ताकि उनकी क्रॉप का प्रोडक्शन अच्छा होता है। तो हम उन्हीं वीड्स का यूज करके जो हमारे घर में किसी गमले में प्लांट के साथ कोई दूसरा प्लांट ग्रो कर गया है या आसपास कोई खाली मैदान है, प्लाट है, तो उसमें भी हम देख सकते हैं बहुत से प्लांट अपने आप ग्रो कर जाते हैं रेनी सीजन में। तो हम उन प्लांट्स का यूज करें अगर कोई एक्टिविटी करें तब, ताकि हम कम से कम प्लांट को डैमेज कर पाएँ। अब पहले के बारे में वंडर स्टूडेंट्स, पहले ने भी लास्ट टाइम इस टेबल को स्टडी किया, प्लांट्स की कैटेगरी डिवाइड की कि सम प्लांट्स से सर्व होते हैं, सम प्लांट्स हर्ब कहलाते हैं, सम प्लांट्स ट्रीज कहलाते हैं। तो पहले के मन में एक क्वेश्चन आता है, पहली wonders what kind of the stem the money plant. Money plant के बारे में पहले जानना चाह रही है कि उसका स्टेम किस टाइप का है। Bean stalk, gourd plant and grape vine, जो घिया की बेल है या अंगूर की जो बेल है उनके बारे में पहले जानना चाह रही है। Do observe some of these plants, क्या आपने इनमें से कोई प्लांट ऑब्जर्व किया है स्टूडेंट? अगर किया है तो how are these different from herb, shrub और ट्री। तो ये सभी प्लांट स्टूडेंट्स हमारे लास्ट टाइम जो कैटेगरी डिवाइड की हर्ब, शर्ब एंड ट्री, इन तीनों से ही डिफरेंट हैं। मनी प्लांट को आपने देखा है ना, तो हम उसे हर्ब कह सकते, ना शर्ब कह सकते, ना ट्री कह सकते। इसी तरह से गोर्ड प्लांट, घिया की जो बेल है, ग्रेप वाइन अंगूर की जो बेल है, वो भी इन तीनों कैटेगरी से अलग होती है। Why do you think some of them need support to climb upwards? आपने देखा होगा कि मनी प्लांट्स को सपोर्ट दी जाती है ताकि वो ऊपर बढ़ सके। इसी तरह से ग्रेप वाइन को भी सपोर्ट देनी पड़ती है। जो गोर्ड प्लांट है, गौड़ घिया की जो बेल है, वो नीचे ही नीचे ग्राउंड में फैल जाती है। तो इसीलिए स्टूडेंट ये तीनों कैटेगरी से अलग हैं, ना इन्हें हर्ब कह सकते, ना शर्ब, ना ट्री। तो अब इन्हें क्या कहें स्टूडेंट्स, आइए स्टडी करते हैं। Plants with weak stems and that can not stand upright but spread on the ground. जैसे गोर्ड प्लांट है, गोर्ड की वीन्स है जो वाइन्स, उसका स्टेम इतना वीक है कि वो स्टैंड अप नहीं हो सकता, इसलिए वो स्प्रेड होना स्टार्ट कर देते हैं ग्राउंड में। आर कॉल्ड ए क्रीपर्स, उनके लिए अलग कैटेगरी बनाई गई स्टूडेंट्स क्रीपर्स की। क्रीपर्स भी क्या हैं, प्लांट्स हैं, ऐसे प्लांट जिनका स्टेम वीक है।
वो स्टैंड अप नहीं हो सकते, ग्राउंड में स्प्रेड होने लग जाते हैं, जिन्हें फिगर 7.4 में हम देख सकते हैं। ये हमारे क्रीपर्स हैं, 7.4 फिगर क्रीपर्स, ये ग्राउंड में ही फैलते रहते हैं इस तरह से। और इन पर जो फ्रूट लगता है वो ग्राउंड में देखिए काफ़ी बड़ा फ्रूट है, ये शायद लगता है मुझे कद्दू की बेल है, जो पेठा होता है उसकी वा-, वाइन्स है, तो इसलिए इसको ऊपर नहीं चढ़ाया जाता, नहीं तो इसके वजन से ये टूट जाएगी, इसलिए ग्राउंड में ही फैलती रहती है। इसे क्या कहा जाएगा स्टूडेंट? क्रीपर्स। एंड स्टूडेंट से while those that take support and climb up are called climbers. तो क्लाइम वर्ड से क्या बन गया? क्लाइमर्स। और जो स्प्रेड हो रहे हैं यानी ग्राउंड में क्रीप कर रहे हैं, रेंग रहे हैं, उनको क्रीपर्स कहा जाता है। रेंगना क्रीपर्स होता है और ऊपर चढ़ जाना क्लाइंबर्स। तो these are different from herb, shrub and tree. तीनों ही कैटेगरी जो लास्ट टाइम डिस्कस की थी उनसे दोनों ही डिफरेंट हैं कि क्लाइंबर्स क्या है, जिनको सहारा देना पड़ता है, जैसे मनी प्लांट है इसे क्लाइंबर कहा जाएगा, इसको सपोर्ट दिया जाता है ताकि ये ऊपर चढ़ सके। देख सकते हैं फिगर में इसको सपोर्ट दी गई है इस तरह से। ये स्टूडेंट्स ये क्रीपर्स एंड क्लाइमर्स प्लांट्स की टू अदर कैटेगरीज हैं। Perhaps there are some plants in your school or at home that you take care of. Write down the names of any two trees, shrub, herb or creepers growing in your house or school. कि स्टूडेंट्स अब तक आपने प्लांट्स की सभी कैटेगरी स्टडी कर ली हैं, तो आप कम से कम टू ट्रीज के नेम, टू शर्ब के नेम, टू हर्ब्स के नेम और टू क्रीपर्स के नेम और साथ में क्लाइंबर्स के भी नेम लिख सकते हैं। टू क्लाइंबर्स के नेम अपनी नोटबुक में ज़रूर नोट करें, जो आप अपने घर पर देख सकते हैं या आसपास देख सकते हैं, और इसे रिवाइज करें स्टूडेंट्स यहाँ तक चैप्टर को। और आगे नेक्स्ट टाइम हम स्टडी करेंगे पैराग्राफ 7.2 प्लांट का जो स्टेम पार्ट है उसके बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। इसे भी आप एक बार जरूर रीड कर लेना ताकि नेक्स्ट टाइम आप अच्छे से समझ सको चैप्टर को। Okay student, thank you.